Hi friends and welcome to my channel. तो स्टार्ट करते हैं custard cake बनाना। तो यहाँ पे मैंने साढ़े सात सौ ग्राम दूध लिया है और इसे गर्म होने रख दिया है। दूध गर्म हो रहा है तब तक हम कस्टर्ड का घोल तैयार कर लेते हैं। और ये नॉर्मल दूध लिया है, ये गर्म नहीं है। और इसमें मैंने छः चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाला है। 500 ग्राम दूध में बना रहे हैं तो ये स्टील वाले चम्मच से आप ढाई चम्मच ले सकते हैं कस्टर्ड पाउडर। इस पाउडर का घोल रेडी कर लेना है और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। यहाँ पे मैंने कस्टर्ड पाउडर को घोल कर रेडी कर लिया है और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर दूध भी उबल चुका है और अब हमें इसमें धीरे धीरे से कस्टर्ड कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। एंड ये ध्यान रखना है कि रुक एक बार में ही कस्टर्ड पाउडर सारा नहीं डालना है और इसे स्टर करते ही रहना है जब हम कस्टर्ड पाउडर इसमें डालेंगे। कस्टर्ड का घोल डालते समय हमें ये ध्यान रखना है कि हमें इसे चलाते रहना है एंड थोड़ा थोड़ा करके कस्टर्ड डालना है, वरना इसमें लम्स पड़ सकते हैं जो कि बाद में खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। एंड इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए ही पकाना है, वरना ये नीचे से चिपक सकता है। और अगर आपके पास ऑरेंज फूड कलर है तो वो ऐड करें। मैंने यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर यूज़ किया है। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देना है फूड कलर को। अब मैं यहाँ पे चीनी डालूँगी और चीनी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको जितना मीठा चाहिए, बट इसे थोड़ा सा मीठा ही रखना है क्योंकि बाद में हम इसमें ब्रेड यूज़ करने वाले हैं तो ब्रेड में भी मिठास आ जाए। और इसे अच्छे से चलाते चलाते ही पकाना है और ये धीरे धीरे थिक होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड ये इतना थिकनेस काफ़ी है क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और ज़्यादा थिक हो जाएगा, तो इसे हमें और ज़्यादा नहीं पकाना है। और अब मैं गैस ऑफ कर दूँगी। आप यहाँ पे इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड के साइड्स अलग कर लिए हैं और ब्रेड ले लिया है। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है आप उतना ब्रेड यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने तपेली यूज़ किया है, उसमें कस्टर्ड डाला है पहले, उसके बाद मैं ब्रेड रखने वाली हूँ इसके ऊपर। आप इसे कटोरे में या फिर केक टिन है तो उसमें भी बना सकते हैं, सेम इसी तरह से। और अगर आपको इसे हार्ट शेप में बनाना है तो आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं, बर्थडे ब्लॉग वीडियो, उसमें मैंने इसमें इसी केक को हार्ट शेप में बनाया है। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड रखा है नीचे एंड उसके ऊपर भी कस्टर्ड डाला है ब्रेड के ऊपर। और इस तरह से मैं ब्रेड रखते जाऊँगी एंड आपको इसी तरह से ब्रेड रखना है। इस तरह ब्रेड सेट करने से ना शेप अच्छा आता है केक का। इसी तरह सेम प्रोसेस करना है, फिर से कस्टर्ड डालना है ऊपर, फिर से ब्रेड रखनी है।
तो अब मैं इसके साइड्स को फिल करते जाऊँगी और ये मैंने ब्रेड्स के कटिंग कर लिए हैं उसी साइड के हिसाब से और उसी तरह से इसको फिल कर देना है पूरा। गैप नहीं होना चाहिए वरना हमारे केक की शेप ख़राब हो सकती है। तो आपको पूरा गैप का ध्यान रखना है एंड आपको सारे गैप को फिल करना है। तो यहाँ पे एक लेयर सेट हो चुकी है और आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर भी हमें कस्टर्ड डालना है। ये देखिए मैंने कस्टर्ड डाल दिया है। इसी तरह मैंने और लेयर तैयार कर ली थी और इसके ऊपर हमें अब मैं लास्ट लेयर रेडी कर रही हूँ। तो तो अब इसे ब्रेड से कवर करने के बाद इसमें वापस से कस्टर्ड डालना है। कस्टर्ड डालने के बाद इसे अच्छे से बराबर करके हमें इसे टैप करना है। इसके बाद हमें इसे फ्रीज़र में रखना है तीन से चार घंटे के लिए। और जब ये सेट हो जाएगा अच्छे से, फिर हम इसे प्लेट में, आप जिस भी प्लेट में इसे डीमोल्ड करना चाहते हैं, किनारे को स्क्रैच कर ले। थोड़ा सा मेल्ट होगा, आसानी से ये डीमोल्ड हो जाएगा। के बाद आधे घंटे के लिए आपको फ्रीज़र में और रखना है। और यहाँ पे मैंने निकाल लिया है फ्रीज़र से और मैं इसे डेयरी मिल्क चॉकलेट से डेकोरेट कर रही हूँ क्योंकि मुझे फ्रूट्स नहीं मिले हैं। अगर आपको अनार मिल जाता है तो आप उसके दाने से बहुत ही अच्छा डेकोरेट कर सकते हैं, वो देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। एंड आप यहाँ पे बहुत सारे जो भी आपको पसंद हो वो ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे सिंपली डेकोरेट कर रही हूँ तो मैंने यहाँ पे सिर्फ चॉकलेट यूज़ किया है एंड किशमिश यूज़ किया है। आप जैसे चाहे वैसे डेकोरेट कर सकते हैं। एंड ये ब्रेक ब्रेड custard cake खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मेरे घर में ये केक फेवरेट है तो मैं इसे ऐसे ही कभी भी बनाते रहती हूँ और ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। एंड आप इसे कस्टर्ड के साथ खाएँ तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये केक बिल्कुल ठंडा ठंडा सा आइसक्रीम की तरह लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। एंड आप ये देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये केक एंड कितना अच्छा ये सेट हो चुका है। एंड डेकोरेशन के बाद कितना अच्छा लग रहा है। एंड ये मैंने कट करके दिखाया है एक बाइट, आप देख सकते हैं इसकी लेयर कितनी अच्छी आई है, कितना अच्छा ये सेट हुआ है। एंड मैं इसमें कस्टर्ड डाल के ही खाती हूँ, मेरे घर में इसे कस्टर्ड डाल के ही खाना पसंद करते हैं, तो आप इस तरह भी खा सकते हैं। एंड Lockdown में एक बार ये केक ज़रूर ट्राई करें। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट करके बताएं आपको ये कैसी लगी custard cake की रेसिपी।